हेलो एवरीवन तो फ्रेंड्स मैंने आपको पिछली वीडियो में सादा ब्लाउज में Nishan lagana और cutting karna बताया था और आज की वीडियो में मैं आपको ब्लाउज को जोड़ना बताऊंगी बहुत ही आसान तरीके से। जिस किसी पर भी सिलाई नहीं आती होगी करनी, वो भी आसानी से सीख जाएंगे। और कल जो मैंने वीडियो आपको cutting करके Nishan लगा के जो बताई थी, आपने जिस किसी ने उस वीडियो को नहीं देखा है उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, आप उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। बहुत आसानी से आप ब्लाउज में cutting karna, Nishan lagana सीख जाओगे। तो ये जो मैंने कल वीडियो में आपको cutting करके दिखाया था, ये वही है ब्लाउज। तो ये हमारे बाजू थे और ये पीछे वाला पर्थ है, ये देख सकते हो आप। और यहाँ पे ये हमारे दोनों आगे वाले पीस हैं, ये देखिए इनमें मैंने Nishan लगा के और cutting करके आपको दिखाया था। आप उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा, तो आपको बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा सिलाई करना। तो अब हम इनकी प्लेटों को भर लेंगे, इनकी प्लेटों में सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, तो यहाँ से नीचे से करीब हम आधा इंच कपड़ा लेंगे, ये देखिए इतना, और ऊपर की तरफ हम बिल्कुल कपड़े पे सिलाई लगाएंगे। और नीचे से हमें आधा इंच लेना है, आधा इंच से भी आप ज़्यादा ले सकते हो। और ढलान से आप इसे बिल्कुल किनारे पर ले आइएगा सिलाई को। तो ये देखिए इस तरीके से हमें इस बीच वाली प्लेट को भरना है। तो ये देख सकते हो आप। तो आपको इसमें सिलाई कम दिखाई दे रही हुई क्योंकि ये काला कपड़ा है तो काला ही धागा है, दिखाई नहीं दे रहा होगा। तो अब हम ये दूसरी वाली प्लेट भरेंगे, साइड वाली। तो इसमें हमें ज़्यादा कपड़ा लेने की आवश्यकता नहीं है, बस आधे पैर की हमें इसमें सिलाई लगानी है इस तरीके से बस। तो बाकी प्लेटों में हम इसी तरीके से आधे पैर की सिलाई लगाएंगे। बहुत ही थोड़ा सा कपड़ा ज़्यादा लेना है आपको शुरू में। तो ये हमारी जिधर हम आई हुक वाली पट्टी लगाते हैं, ये वो वाली हमारी प्लेट है। तो इसको भी हम इसी तरीके से भरेंगे, ये देखिए। तो इसमें भी हमने सिलाई लगा दी है और अब हम ये मुड्ढे वाली प्लेट को भी सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पे हमारी सभी प्लेटों में सिलाई लग चुकी है, ये देखिए काफ़ी अच्छी फिनिशिंग आई है, देख सकते हो आप। तो इसमें हमारी प्लेटों में अच्छे से सिलाई लग चुकी है, देख सकते हो आप। तो इसी तरीके से फ्रेंड्स अब हम दूसरे वाले पीस में भी सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पे हमारे दोनों पीसों में प्लेटें भर चुकी हैं। तो अब हम आई हुक वाली पट्टियों को लगा लेंगे। तो मैंने पट्टियों की cutting कल वीडियो में आपको करके दिखा दी थी, तो ये देख सकते हो आप। तो इस तरीके से पट्टी को हम डबल करेंगे।
और इस तरीके से ब्लाउज पीस में इस पट्टी को हम जोड़ेंगे। ये देखिए, डबल पट्टी को किया है हमने। तो और इस पर हम सीधी सिलाई लगा देंगे। और जो इसमें ये एक्स्ट्रा कपड़ा है, इसको हम कटिंग करके अलग निकाल देंगे। ये देखिए तो अब हम इस पर एक सिलाई ऊपर से और लगाएँगे। इधर से इस तरीके से फिर इसे अंदर को हम मोड़ेंगे। तो मैंने सिलाई लगा दी है। अब हम इसे अंदर की तरफ़ मोड़ देंगे। ये देखिए, और इसके ऊपर हम कच्ची सिलाई लगाएँगे, मोटी सिलाई। तो ये मैंने सिलाई लगा दी है। ये देखिए, जब हम इस पर तुरपाई करेंगे तो हम इस मोटी सिलाई को निकाल देंगे। तो अब हम दूसरे वाले परत में पट्टी को जोड़ देंगे। तो अब हम आई वाली पट्टी को जोड़ेंगे। अभी हमने हुक वाली पट्टी को जोड़ा था, तो ये उल्टे की तरफ़ से हम इसे जोड़ना स्टार्ट करेंगे। ये देखिए, आप देख पा रहे होंगे इस तरीके से। तो इसे हमें डबल नहीं करना है अभी, ये देखिए। तो अब हमने सिलाई लगा दी है और अब इसे सीधे की तरफ़ को हम मोड़ेंगे। तो जहाँ पे हमने ये सिलाई लगाई है तो बिल्कुल उसी सिलाई के ऊपर हम इसे डबल मोड़ेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से अच्छे से हम इसे मोड़ लेंगे। आप चाहो तो इसे पहले कच्चा कर लीजिए। तो आप पहली बार सिल रहे हैं तो आप इसे कच्चा ज़रूर कीजिएगा, इससे झोल नहीं आएगा इसमें बिल्कुल भी। तो ये देखिए, इस तरीके से इसमें आधे पैर की सिलाई लगानी है, बारीक सिलाई। तो मैंने इस पट्टी को जोड़ दिया है। ये देखिए, काफ़ी अच्छी फिनिशिंग आई है। तो दोनों हमारे आगे वाले परत तैयार हो चुके हैं। ये देखिए, बिल्कुल ये तैयार हैं। तो अब हम पीछे वाले पीस में भी प्लेटें भर लेंगे। तो ये हमारे पीछे वाले प्लेट में जो सॉरी, पीस में जो प्लेटें भरेंगे हम, तो ये भी हमें नीचे से करीब आधे इंच से ज़्यादा कपड़ा लेना है और ऊपर से बिल्कुल हमें कपड़े की किनारी पर सिलाई को लगाना है। तो ये देखिए, बिल्कुल इस तरीके से। तो अब इसी तरीके से हम दूसरी वाली प्लेट में भी सिलाई लगा देंगे। तो इसमें भी मैंने सिलाई लगा दी है। ये देखिए, काफ़ी अच्छी फिनिशिंग आई है। तो अब हम इनके कंधों को जोड़ेंगे। यहाँ पे इस तरीके से हम इन्हें दोनों परतों को पिछले परत पर रखकर तो इनके कंधों में हम सिलाई लगा देंगे।
तो मैंने इसके मुड्ढे में सिलाई लगा दी है, ये देखिए। और अब हम दूसरे वाले मुड्ढे को भी जोड़ लेंगे। तो यहाँ दोनों कंधे जुड़ चुके हैं, ये देखिए। बस तो फ्रेंड्स, अब हम सबसे पहले इसमें गले में पाइपिंग लगाएँगे। तो मैंने पाइपिंग कट करके पहले से ही रखी हुई है। ये देखिए, अब मैं इन्हें जोड़ लूँगी। तो इस तरीके से जोड़ेंगे, आप देख पा रहे होंगे, इधर के कोने से और दूसरे कोने पर इसे मिलाना है और इस पर सिलाई लगा देंगे। जब हम इसे सीधा करेंगे तो ये बिल्कुल सीधी आएगी हमारी पाइपिंग वाली पट्टी। ये देखिए इस तरीके से। तो बाकी पट्टियों को भी हम ऐसे ही जोड़ेंगे। तो यहाँ पे फ्रेंड्स हमारी सभी पट्टियाँ जुड़कर हो गई तैयार। तो पाइपिंग की पट्टी बिल्कुल तैयार है बनकर। ये देखिए। तो इसको इस तरीके से खींचेंगे तो इसमें खिंचाव आएगा तो बहुत ही अच्छी हमारी पाइपिंग बनकर तैयार होगी। तो अब हम आई वाली पट्टी के ऊपर पाइपिंग की पट्टी को रखेंगे। तो पाइपिंग की पट्टी को हमें डबल करके जोड़ना है, ये देख सकते हो आप। और इस पे हम सिलाई लगाएँगे। तो फ्रेंड्स ये ब्लैक कपड़ा है तो इसमें देखने में काफ़ी परेशानी हो रही होगी आपको, तो इसमें बहुत कम दिखाई दे रहा होगा, सॉरी। तो मैं आपको किसी दूसरे वीडियो में लाइट कलर के ब्लाउज में आपको सिलाई करके दिखाऊंगी। तो यहाँ पे हमारे गले की पाइपिंग लग चुकी है। तो इसमें थोड़ी सी पाइपिंग ज़्यादा है, इसको मैं कट करके निकाल दूँगी और इसे अंदर को थोड़ा सा मोड़ देंगे, ये देखिए। और बस, तो हमारे गले में पाइपिंग लगकर तैयार हो गई है। और जो थोड़ा इसमें कपड़ा एक्स्ट्रा होता है उसकी हम छटाई कर देंगे बहुत सावधानी से, गले की पाइपिंग ना कट जाए, ध्यान रखिएगा। तो मैंने एक्स्ट्रा कपड़े की छटाई कर दी है और अब मैं इसकी तुरपाई कर लूँगी। आप बाद में भी इसकी तुरपाई कर सकते हो। तो मैं सबसे पहले इसकी तुरपाई कर लेती हूँ, बहुत अच्छी फिनिशिंग आती है। और इसको हमें बार-बार नहीं मोड़ना होता है, सिर्फ इसे एक बार ही मोड़ेंगे हम। ये देखिए कितनी प्यारी सी पाइपिंग बनी है और बहुत ही अच्छी फिनिशिंग आई है, ये देखिए। तो आप इस तरीके से डबल करके लगाइए तो बहुत ही बढ़िया पाइपिंग बनके तैयार होती है, ये देखिए। तो आपको मैं किसी दूसरे वीडियो में मशीन से पाइपिंग जो बनाते हैं वो भी ज़रूर दिखाऊंगी। तो यहाँ पे अब हम फिटिंग के निशान लगा लेते हैं।
तो मैं आपको फिर से एक बार नाप के दिखा देती हूँ ब्लाउज को। तो ये देखिए 20 इंच फिटिंग हमारी तैयार थी इसकी। तो ये हमारा ब्लाउज का पीस 22 इंच है। तो एक एक इंच हम साइडों में कपड़े को छोड़ेंगे और 20 इंच हम इसको तैयार रखेंगे। ये देखिए इस तरीके से हम निशान लगाएँगे। तो अब हम इसकी कमर का भी नाप ले लेते हैं। तो अपनी ब्लाउज का नाप लेंगे पहले, जो हमारी फिटिंग की ब्लाउज है। तो ये देखिए, ये है चौदह इंच तैयार कमर इसकी। तो हम इसे चौदह इंच फिटिंग लेंगे कमर की और बाकी जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको हम साइडों में ले लेंगे इस तरीके से और इस निशान को हम सीधा कर देंगे। और इसी तरीके से हम दूसरी तरफ़ भी निशान को सीधा कर देते हैं। ये देखिए तो पीछे के परत में निशान लग चुके हैं। अब मैं आगे वाले में लगाऊँगी। तो इधर हम दस इंची पर लगाएँगे। ये देखिए निशान इस तरीके से और सात इंच हम नीचे से लेंगे। ये देखिए तो फ्रेंड्स इस तरीके से जब हम निशान लगाते हैं और हम जब इसमें सिलाई लगाएँगे तो बहुत ही अच्छी हमारी फिटिंग आती है। हमें बार बार सिलाई लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो अब हम इसमें सिलाई लगाएँगे। तो इससे पहले फ्रेंड्स ये कपड़ा हमारा कम था तो मैं नीचे से इसे तुरपाई के लिए मोड़ूँगी तो उसके लिए मुझे जोड़ लगाना पड़ेगा। ये देखिए, ज़्यादा कपड़ा नहीं था तो मुझे जोड़ लगाना पड़ रहा है इसमें। तो इसमें नीचे मैं जोड़ लगाऊँगी और सिलाई लगाकर इस पर ये देखिए मैंने सिलाई लगा दी और इसे अंदर की तरफ़ मैं इसे मोड़ दूँगी, इस पर कच्ची सिलाई कर लूँगी, बाद में इस पर तुरपाई कर लूँगी। तो अब ये जो हम सिलाई लगाएँगे फ्रेंड्स, आप ध्यान से देख लीजिए। तो जहाँ हमने निशान लगाया है, सिर्फ़ उसी निशान को दोनों परत में हमें रखना है और उसी के ऊपर हमें सिलाई लगानी है। ये देखिए, बस एक बार में ही बहुत अच्छी फिटिंग आ जाती है। बिल्कुल आपको निशान के ऊपर ही सिलाई को लगाना है, बिल्कुल आगे पीछे नहीं करना है। दोनों परत को अच्छे से संवार के आप उसमें सिलाई लगाइएगा तो बिल्कुल आपको बार बार सिलाई लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये देख सकते हो हमारे ब्लाउज की फिटिंग तैयार हो चुकी है। ये देखिए फ्रेंड्स, तो अब हम इसके बाजुओं को जोड़ लेते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम ब्लाउज के मुड्ढे का नाप लेंगे। ये देखिए इस तरीके से इसका नाप लेंगे। ये देखिए तो ये आठ इंच, सवा आठ इंच बैठ रहा है ये हमारा ब्लाउज का मुड्ढा। तो अब हम आठ इंच लेंगे हम बाजू के मुड्ढे को। ये देखिए तो इस पे निशान लगा के अब हम बाजू की गुलाई का निशान लगाएँगे। जितनी आपकी ब्लाउज की बाजू तैयार है उससे नाप के आप निशान लगा लीजिएगा। तो मैंने इसमें निशान लगा दिया है और दूसरे बाजू में भी लगा देते हैं और इसमें हम सिलाई लगा देंगे इसी निशान निशान पर।
तो हमारे बाजुओं में सिलाई लग चुकी है, ये देखिए। तो अब हम बाजुओं को जोड़ लेंगे ब्लाउज में। तो फ्रेंड्स, ये जो हमारे ब्लाउज की बाजुओं की जो सिलाई है और ये ब्लाउज के जो कंधों की सिलाई है, यहीं से हमको ये सिलाई से सिलाई को जोड़ना है। ये देखिए, आप दोनों सिलाई के मिलाइएगा इस तरीके से और इस पे हम गोल सिलाई लगा देंगे। तो फ्रेंड्स, हम इस तरीके से नाप के जब सिलाई लगाते हैं तो ये छोटा बड़ा हमारा मुड्ढे नहीं बैठते हैं, एकदम बराबर बैठते हैं ये। नहीं तो कभी बाजू के मुड्ढे बड़े हो जाते हैं या फिर ब्लाउज के मुड्ढे बड़े हो जाते हैं। तो इस तरीके से जब हम नाप के निशान लगाएँगे तो ये कभी भी बड़े छोटे नहीं बैठेंगे, एकदम से बराबर बैठेंगे। तो यहाँ मैंने ये जोड़ दिए हैं, ये देखिए बिल्कुल भी एक भी हमारा ना तो बाजू के मुड्ढे बड़े हैं और ना ही हमारे ब्लाउज के मुड्ढे बड़े हैं। ये देखिए काफ़ी अच्छी फिनिशिंग आई है, बिल्कुल भी इसमें झोल नहीं आया है। तो इसी तरीके से हमने दोनों बाजुओं को जोड़ दिया है, ये देखिए। तो हमारी बाजू जुड़कर तैयार हो गई है। तो हमारा ब्लाउज भी सिल चुका है। अब ये देखिए, बस इसमें अब आई हुक बनाने रह गए हैं, बाकी हमारा ब्लाउज सिलकर तैयार हो चुका है फ्रेंड्स। ये देखिए काफ़ी अच्छी इसमें फिनिशिंग आई है। तो आई हुक मैं आपको किसी और वीडियो में बताऊंगी बनाने। तो आप देख सकते हो कितना बढ़िया हमारा ब्लाउज बनकर के तैयार हुआ है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।